हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। विश्व की महिलाएं धरती से आसमान तक अपने हुनर, काबिलियत का परचम लहरा रही हैं। भारतीय महिलाओं की बात करें तो राजनीति से लेकर औद्योगिक क्षेत्र तक, कला क्षेत्र से लेकर खेल जगत जगत तक हर क्षेत्र में दमदार भूमिका में हैं। वर्तमान में महिलाओं को आगे बढ़ने की प्रेरणा देने में इतिहास की कुछ दमदार महिलाओं की भूमिका अहम रही। आज हम चांद और मंगल ग्रह पर रहने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन अंतरिक्ष में रहने के सपने दिखाने वालों में एक भारतीय मूल की एक महिला भी शामिल है। इस महिला का नाम कल्पना चावला है। कल्पना चावला पहली भारतीय मूल की महिला थीं जिन्होंने अंतरिक्ष तक का सफर तय किया था। उनकी इस उपलब्धि से महज महिलाओं को प्रेरणा नहीं मिली, बल्कि भारत के लिए गौरव और विश्व के लिए ऐतिहासिक पल बन गया। एक फरवरी को कल्पना चावला की पुण्यतिथि है। वर्ष 2003 में कल्पना चावला का निधन तब हुआ जब कोलंबिया स्पेस शटल के दौरान दुर्घटनाग्रस्त हो गया और यान में सवार सभी अंतरिक्ष यात्रियों की मौत हो गई। अगली स्लाइड्स में जानिए महिलाओं को सपने देखने और उन्हें पूरा करने की प्रेरणा देने वाली कल्पना चावला के जीवन और उपलब्धियों के बारे में। एक फरवरी यानी आज अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कल्पना चावला की पुण्यतिथि है। एक फरवरी 2003 को अंतरिक्ष में 16 दिन बिताने के बाद कल्पना चावला अपने छह अन्य साथियों के साथ धरती पर लौट रही थीं, तो उनका यान क्षतिग्रस्त हो गया था। इस दुर्घटना में चावला समेत सभी यात्रियों की मौत हो गई थी। कोलंबिया डिजास्टर अंतरिक्ष हादसों की सबसे बड़ी त्रासदियों में से एक है। एक फरवरी 2003 को NASA का अंतरिक्ष यान कोलंबिया अपनी अंतरिक्ष यात्रा के बाद सात चालक दल के सदस्यों के साथ पृथ्वी पर लौट रहा था और शटल कोलंबिया पृथ्वी पर लौटते समय वायुमंडल में प्रवेश करते ही दुर्घटना का शिकार हो गया। लोगों ने आसमान से आग का एक गोला धरती पर गिरते देखा। इस हादसे में चालक दल के सभी सात सदस्यों की मौत हो गई। घटना के कारणों की जांच के लिए NASA ने स्पेस शटल फ्लाइट्स दो सालों से ज्यादा समय के लिए निलंबित कर दिया था। अंतरिक्ष वैज्ञानिकों के लिए दुखद दिन आज। एक फरवरी का दिन NASA और सारी दुनिया के अंतरिक्ष वैज्ञानिकों के लिए काफी दुखद दिन है।
दरअसल साल 2003 में आज ही के दिन अमेरिका का अंतरिक्ष शटल कोलंबिया अपना अंतरिक्ष मिशन समाप्त करने के बाद धरती के वातावरण में वापस लौटने के समय दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इस हादसे में यान में सवार सभी सात अंतरिक्ष यात्रियों की मौत हो गई थी। भारत की महिला अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला भी इस हादसे का शिकार हुई थीं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो में कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।